धनु राशि का बारह भावों में फल। धनु राशि भवचक्र की नौवीं राशि है। वह इसका विस्तार 240 अंश से 270 अंश तक है। धनु राशि का स्वामी बृहस्पति है। धनु राशि का पूर्व का 15 अंश वाला भाग धनुष लिए पुरुष का है और 15 अंश का भाग अश्व का है। इसलिए इस प्रकार के जातक दो विचारधारा वाले होते हैं। पहले पंद्रह अंश तक सामान्य मानव की तरह व्यवहार करते हैं, परंतु दूसरी स्थिति में वह अपने बाहुबल का प्रयोग करते समय स्थिति के अनुसार प्रहार करने से नहीं चूकते हैं। वनों, पहाड़ों, घाटियों में भ्रमण करना इन्हें अच्छा लगता है। धनु राशि विषम राशि, उग्र स्वभाव, दिवा बलि, पूर्व दिशा की स्वामी, क्षत्रिय जाति, अग्नि तत्व, पुरुष राशि, द्विस्वभाव, पित्त धातु वाली राशि है। यह काल पुरुष की झंगा है। इसका सुनहरा रंग है और इसके निवास स्थान में हाथियों और घोड़ों का स्थान, राजा का निवास स्थान, युद्ध क्षेत्र, विश्रामालय और सैन्य छावनी है। धनु राशि में सूर्य, मंगल और बृहस्पति शुभ फल देने वाले होते हैं, शुक्र व शनि अशुभ फल देने वाले होते हैं। धनु राशि प्रथम भाव में हो तो बृहस्पति लग्नेश और चतुर्थेश होता है। इस लगन वाले जातकों का दिल अच्छा होता है। ये परोपकारी, जनता से संपर्क रखने वाले, ज्ञानवान, धार्मिक प्रवृत्ति वाले, धैर्यशील और सज्जन जातक होते हैं। यदि गुरु पाप प्रभाव में हो तो पेट, जिगर, तिल्ली आदि के रोग से पीड़ित और जनता के क्रोध के भागी बनते हैं। धनु राशि द्वितीय भाव में हो तो बृहस्पति द्वितीयेश और पंचमेश होता है। यदि गुरु बलवान हो तो जातक को पुत्र से धन प्राप्त होता है। उसके पुत्र धनी मानी होते हैं। उसमें बोलने की शक्ति बहुत होती है। जातक की वाणी मीठी और विद्वता पूर्ण होती है। जातक को उत्तम विद्या की प्राप्ति होती है और जातक विद्या और बुद्धि के प्रयास से धन कमाता है। यदि गुरु पाप प्रभाव में हो तो पुत्र द्वारा धन का नाश होता है, वह जातक की वाणी में दोष होता है। धनु राशि तृतीय भाव में हो तो गुरु दो अशुभ भावों का स्वामी हो जाता है। यहाँ पर गुरु तृतीयेश और षष्ठेश होता है। बृहस्पति निर्बल हो तो धन देता है। गुरु मित्र भाव का स्वामी है, इसलिए यदि गुरु नवम भाव में हो तो जातक महात्माओं, संतों से सत्संग करने वाला और धार्मिक होता है। उसके मित्र भी धार्मिक होते हैं। धनु राशि चतुर्थ भाव में हो तो यहाँ गुरु चतुर्थेश और सप्तमेश होता है। अतः जातक का मन ज्ञानी और गौरवमय होता है। यदि गुरु बलवान हो तो जातक की माता दीर्घायु और जातक भूमि भवन वाहन का सुख पाने वाला, क्योंकि यहाँ गुरु सुख स्थान का स्वामी है और सुख का कारक भी है।
निर्बल गुरु केंद्राधिपति दोष उत्पन्न करता है और अपनी दशा में रोग देता है और मनुष्य के जीवन में दुख को ला खड़ा करता है।
धनु राशि पंचम भाव में हो तो यहाँ गुरु पंचमेश और अष्टमेश होता है। यदि गुरु बली हो तो पुत्र सुख की प्राप्ति, उच्च विद्या व मंत्रणा शक्ति देता है।
धनु राशि षष्ठ भाव में हो तो गुरु नवमेश और षष्ठेश होता है। इस स्थिति में गुरु नवमेश होने के कारण शुभ फल देने वाला ही होता है। बलवान गुरु मामाओं की संख्या को बढ़ाता है और यदि गुरु निर्बल हो तो भाग्य में हानि किसी ब्राह्मण शत्रु के द्वारा होती है। धनु राशि सप्तम भाव में हो तो गुरु सप्तमेश और दशमेश होता है। स्त्री की कुंडली में गुरु जो कि पति का कारक है, वह स्वयं पति भाव का स्वामी बन जाता है। स्पष्ट है कि गुरु पर पड़ा हुआ प्रभाव, जैसे यदि गुरु बली हो तो स्त्री को पति का बहुत अधिक सुख प्राप्त होता है, वह पुरुष की कुंडली में पत्नी को दीर्घायु करता है। और यदि गुरु निर्बल हो तो केंद्राधिपति दोष होता है, जो कि दशा अंतरदशा के समय रोग द्वारा कष्ट देता है। यदि गुरु बलवान हो तो दशा अंतरदशा में महान राज्य कृपा देता है, क्योंकि गुरु दशम तथा दशम से दशम अर्थात सप्तम स्थान का स्वामी होने के कारण अतिरिक्त राज्य कृपा कारक है। धनु राशि अष्टम भाव में हो तो गुरु अष्टमेश और एकादशेश होता है। यदि गुरु बलवान हो और अष्टम भाव पर पापी ग्रहों का प्रभाव हो तो विदेश द्वारा धन लाभ प्राप्त होता है और जातक दीर्घायु होता है। गुरु की दशा ज्यादा धन देने वाली नहीं होती है। धनु राशि नवम भाव में हो तो गुरु नवमेश और द्वादशेश होता है। बलवान गुरु धन के विषय में शुभ फल देने वाला होता है। जातक धार्मिक कार्यों पर धन खर्च करता है। बलवान गुरु पत्नी के भाइयों में या पति के भाइयों में वृद्धि करता है और पुत्र सुख भी देता है। लगन में मेष का गुरु हो तो जातक धार्मिक होता है। धनु राशि दशम भाव में हो तो गुरु केंद्र और त्रिकोण का स्वामी होकर राजयोग कारक बनता है। यदि गुरु बलवान हो तो जातक यशस्वी, राज्यमानी, परोपकारी व धनी होता है और अपने कृत्यों से यश प्राप्त करता है। धनु राशि एकादश भाव में हो तो गुरु एकादशेश और धनेश होता है, अर्थात गुरु धन और लाभ दोनों भावों का स्वामी होने से और भी मूल्यवान हो जाता है। ऐसा गुरु जिस भी भाव भावेश पर दृष्टि डालेगा उस भाव भावेश को मूल्यवान, धनवान और ऊंचे स्तर का बना देगा। जैसे गुरु मंगल तथा सूर्य को देखे तो राज्य दे दे, क्योंकि सूर्य राज्य कारक है और मंगल दशमेश है जो कि राज्य देने वाला है।
इसी प्रकार यदि गुरु चतुर्थ भाव और उसके स्वामी शुक्र को देखे तो जातक को वाहन युक्त और बहुत भूमि का मालिक अवश्य बना देता है। अतः कुंभ लगन के जातक इस विषय में अन्य लगन की अपेक्षा ज़्यादा भाग्यशाली होते हैं। धनु राशि द्वादश भाव में हो तो गुरु द्वादशेश और तृतीयेश होगा और गुरु तृतीयेश का फल देगा, अर्थात गुरु अपनी दशा में थोड़ा धन देगा और यदि गुरु बलवान हो तो छोटे भाइयों व मित्रों से लाभ देगा। धन्यवाद।